आज हम बनाएंगे सब्जियों से भरपूर और बहुत ही स्वादिस टु वेच क्लब सेंडवीच तो हम शुरुआत करते हैं सब्जियों को काटने से इसके लिए हम लेंगे खीरा यहां पे हम सारी सब्जियों को इस तरीके से स्लाइस में कट करेंगे ये खीरे को हमने स्लाइस कर लिया अब हम लेंगे एक प्यास प्यास को भी हम इसी तरह स्लाइस में कट करेंगे और ये हम लेंगे कैँचिकम कैपिसिकम को भी हम इसे गोल-गोल में ही काटेंगे अब हम लेंगे टमाटर, तो यहां पे हमने दो टमाटर को स्लाइस किया है, अब हम लेंगे पालक, पालक को हम रफली चौप कर लेंगे, पालक और चीज का कॉंबिनेशन बहुत ही बढ़िया लगता है, तो इसलिए हम पालक डाल रहे हैं, अब हम लेंगे एक बीट, तो यहा चाहे तो आप कच्चा भी ले सकते हैं और या फे उबाल कर भी ले सकते हैं और अब हम लेंगे एक आलू तो आलू को भी हम छिलका निकाल के स्लाइस कर लेंगे और प्यूंकि ये कच्चा आलू है तो हम इसे गरम पानी में डालेंगे और पांच मिनिट के लिए उबालेंगे तो अब हम आलू को चप कर लेंगे तो ये अच्छे से पक गया है तो अब हम इसे निकाल लेंगे अब हम लेंगे पनीर को भी हम ऐसे स्लाइस कर लेंगे अब इस पनीर स्लाइस को हम गृल कर लेंगे तो अब सैंट्वीच को असेंबल करना शुरू करते हैं सबसे पहले तीनों स्लाइस पर हम बट्र लगाएंगे और इसके उपर लगाएंगे mustard sauce, यह optional है और अगर आपके पास है ताप इसे ज़रूर श्राइ करें, इसे बहुती पढ़िया flavor आता है इसके बाद हम लगाएंगे हरी chutney, ब्रेड में हमने white bread ली है, आप चाहें तो multi cream या फिर brown bread भी ले सकते है उपर खीरे की slice रखेंगे और उसके पाद टमाटर की slice रखेंगे और अब स्प्रिंकल करेंगे थोड़ा सा चाट मसाला अब इसके उपर बीट रखेंगे उबले हुए आलू थोड़ा सा और चाट मसाला अब हम दुसरी bread से इसे ठक लेंगे और इसके उपर हरी चटनी लगाएंगे और दूसरे लेयर में हम रखेंगे ग्रील किया हुआ पनीर इसके उपर रखेंगे प्यास कैप्सिकम थोड़ा सा चाट मसाला चिड़केंगे और पालक और अंत में थोड़ा सा चीज ग्रेट करके डालेंगे और अब हम करेंगे इसे ग्रील उपर थोड़ा सा और बटर लगाएंगे और इसे अच्छा गोल्डन होने तक ग्रील करेंगे अगर आपके पास ग्रीलर नहीं है तो आप इसे नोर्मल तवे पर भी गरम कर सकते है तो ये हमारी हेल्टी एन टेस्टी वेच क्लब है